Hello children, welcome back to our channel. So we were started the chapter cell, और cell में हम लोगों को nucleus से शुरू करना था। बाकी इसके पहले के टॉपिक्स हम लोगों ने कवर कर लिया है। देखो, nucleus समझने से पहले ये जान लो, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो पहली पॉइंट ये है कि जो cell होता है उसका, तो cell होता है उसका, उसके एकदम बीच में उसका बिल्कुल सेंटर जो होता है ना, वो बिल्कुल डार्क सा होता है। इसी चीज़ को, इसी डार्क चीज़ को हम लोग nucleus कहते हैं। अच्छा, मैंने यहाँ पे देखो दो ठो डायग्राम बनाया हुआ है। पहला ये है सेल्स ऑफ अनियन पील, दूसरा cells of human cheek. Cells of human cheek, यहाँ पे फिर cell नहीं होगा, सेल्स ऑफ ह्यूमन चीक बस, ठीक है। मतलब ये अनियन के छिलकों के सेल्स थे जिसको मैंने पहले वीडियो में एक्सपेरिमेंट वाला पूरा समझाया हुआ है, पूरी एक्टिविटी को एक्सप्लेन किया हुआ, वो जाके चेकआउट करो नहीं देखा है तो। और उसमें मैंने क्या बताया था कि अनियन के पील को लेते हैं, उसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो ऐसे सेल्स दिखाई देते हैं सेल वॉल के साथ, क्योंकि अनियन प्लांट cell का पार्ट है ना, इस वजह से। आज की इस वीडियो में जब nucleus पढ़ने जा रहे हैं तो यहाँ पे NCERT की बुक में nucleus में दिया हुआ है कि ह्यूमन चीक cell का एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है कि कैसे हम लोग ह्यूमन चीक के सेल्स को देख सकते हैं और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में किस तरह का वो स्ट्रक्चर दिखेगा। वो NCERT में नहीं दिया हुआ है, लेकिन मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। अब देखो, दोनों स्ट्रक्चर से आपको एक सिमिलैरिटी दिख रही होगी। दोनों स्ट्रक्चर में एक सिमिलैरिटी क्या है कि यहाँ बीच में एक डार्क सा स्टेन है, बहुत डार्क सा। जब हम अनियन वाला एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो आप लोगों को याद होगा बच्चों कि वहाँ सैफ्रनिन सोल्यूशन हम लोगों ने डाला था, जिससे कि cell कलर हो गया था और फिर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में बीच में कुछ डार्क सा दिख रहा था। अगर नहीं आपको याद है तो अपना बुक खोलो, सबसे पहले वाले पेज में cell चैप्टर में यही दिया हुआ है, ठीक है। और फिर अब क्या देखने वाले हैं इस वाले एक्सपेरिमेंट में, ह्यूमन के चीक को जब हम निकालते हैं, ह्यूमन के चीक के cell को जब निकालते हैं तो इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देता है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। अच्छा देखो, आप सोच रहे होगे ह्यूमन चीक को कैसे निकालते हो, क्या किसी डेड पर्सन के ह्यूमन चीक को निकाल के देखते हैं? नहीं नहीं, हम लोग लिविंग का निकाल के देख सकते हैं, आप अपना भी निकाल के देख सकते हो। आप लोगों के स्कूल्स में ये सारे एक्सपेरिमेंट करवाए जाएंगे। देखो कैसे होता है ये एक्सपेरिमेंट। यहाँ पे देखो, मैंने ये ग्लास स्लाइड ड्रॉ की है। यह है एक ग्लास स्लाइड, ब्लू कलर की इतनी बड़ी सी, ठीक है। इस पर क्या रखा हुआ है देखो, तीन ठो अनियन चीक के सेल्स हैं, सॉरी ह्यूमन चीक के सेल्स हैं, सॉरी ह्यूमन चीक के सेल्स। कैसे निकालते हैं ह्यूमन चीक के सेल्स? आप कोई स्पून ले लो, स्पून या कुछ भी ऐसा जो जिससे आप स्क्रैच कर सको, ठीक है, वैसा कुछ ले लो और अपने चीक के पास ले जाके स्क्रैच करो थोड़ा सा ऐसे ऐसे, ठीक है। और स्क्रैच करने के बाद आपके उस स्पून में कुछ चीज़ें आपको मिलेंगी, उसको पेंट ब्रश की हेल्प से या किसी नीडल की हेल्प से आप स्लाइड पे रखो तो फिर वो चीज़ जो होगी, वो जो आपको हल्का सा कुछ चीज़ें दिख रही होंगी मांस के जैसी, वो ग्लास स्लाइड के ऊपर आ जाएंगी। और उन्हीं को जब हम लोग मेथिलीन ब्लू सॉल्यूशन से कलर करते हैं, हाँ यहाँ पे मेथिलीन ब्लू सॉल्यूशन से कलर करते हैं और अनियन वाले एक्सपेरिमेंट में हम लोगों ने सैफ्रनिन सॉल्यूशन से कलर किया था, ठीक। तो हम इसको कलर करने के बाद फिर कवर स्लिप से इसको कवर करने के बाद इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के पास ले जाते हैं और जब हम ऑब्जर्व करते हैं उसे तो हमें ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देता है ह्यूमन के चीक का cell, ठीक है, इस तरह से दिखाई देता है। बस बहुत सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, कुछ था नहीं इसमें। पॉइंट ये है यार इन दोनों एक्सपेरिमेंट को बताने का कि इन दोनों में देखो, क्योंकि ये भी एक cell है, ये भी एक cell है, हालांकि ये एक एनिमल cell है और ये एक प्लांट cell है, क्योंकि इसमें cell वॉल नहीं है, सिर्फ सेल मेम्ब्रेन है और इसमें सेल वॉल भी है, ठीक। सिमिलैरिटी क्या है दोनों में कि दोनों में के बीच में डार्क सा स्टेन है, है ना, ये डार्क सा स्टेन ही nucleus है। बस इतना ही बताना था इस डायग्राम के थ्रू आपको। अब इसके आगे हम अच्छे से और स्टडी करेंगे। Okay, in onion peel experiment we observed a dark stain near the center of the cell, and in this video we have studied the structure of human cheek cells. So let us study about nucleus in detail. Okay, nucleus के बारे में डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। तो देखो इस स्ट्रक्चर को याद रखो, ये है एक एनिमल cell का स्ट्रक्चर। क्यों? क्योंकि इसमें एक सेल वॉल नहीं है। ओके, ये एनिमल cell का स्ट्रक्चर है और ये देखो nuclear membrane दिखाया हुआ और ये हमारा nucleus है, बिल्कुल सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में नहीं, आप कह सकते हैं near the centre of the cell, ठीक है, cell के सेंटर के पास, मतलब आसपास दिख जाएगा आपको nucleus जब आप इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से एक्सपेरिमेंट करोगे सेल्स को देखने का। तो देखो, तो फिर ये एनिमल cell है, उसका सेल मेम्ब्रेन है एनिमल cell का, ये हमारा nucleus है और ये nuclear membrane है। ओके, तो nuclear membrane को देख के आप क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्व कर रहे हो। सबसे पहली चीज़ तो आप ये ऑब्जर्व कर रहे होगे कि nuclear membrane यहाँ पे बीच बीच में गैप है, बीच बीच में यहाँ पे गैप्स है nuclear membrane के। ये गैप्स आखिर क्या है? ये पोर्स हैं। पोर्स मतलब छिद्र, छिद्र यानी छेद, ठीक है। ये पोर का क्या काम करते हैं बताओ। देखो, जब भी nucleus को कोई चीज़ की ज़रूरत होती है तो साइटोप्लाज्म से, ये पूरा cell का साइटोप्लाज्म है ना, ये cell का साइटोप्लाज्म है, ये cell का साइटोप्लाज्म है, ये पूरा nucleus, ये nuclear membrane और ये एनिमल cell और ये साइटोप्लाज्म, ठीक। अब ये साइटोप्लाज्म के अंदर वो सारी चीज़ें हैं जिसको nucleus, जो nucleus को ज़रूरत है, जिसकी ज़रूरत cell को है, मतलब प्रोटीन्स और भी न्यूट्रिएंट मटेरियल सारे जिनसे cell स्ट्रॉन्ग रहेगा और जिसकी cell को ज़रूरत है, और उन्हीं चीज़ों की ज़रूरत nucleus को भी तो होगी। तो कभी कभी ऐसी ऐसी चीज़ें जिनको nucleus, जिसकी ज़रूरत है nucleus को, उन चीज़ों को लेने के लिए nucleus क्या करेगा, साइटोप्लाज्म से इसी पोर के थ्रू वो चीज़ें nucleus के पास पहुंचती है। और कुछ ऐसी चीज़ें जिसकी ज़रूरत nucleus को नहीं है या एक्स्ट्रा चीज़ें nucleus के पास है जिसकी ज़रूरत वो नहीं है, उसको यूज़ नहीं करना, उन चीज़ों को इन्हीं पोर्स के थ्रू cell के साइटोप्लाज्म में छोड़ देता है, ठीक है। तो ये पोर्स क्या करती हैं, ये चैनल का काम करती हैं आर पार चीज़ों को करने का, ठीक है। बस इतना ही है। ये nucleus है, ये nuclear membrane है। अब nucleus के अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी ये हम लोग देखते हैं। देखो बच्चों, nucleus के अंदर देखो, nucleus के अंदर, nucleus बहुत इंपॉर्टेंट है। nucleus को ब्रेन ऑफ cell भी बोला जाता है क्योंकि cell के अंदर के सारे फंक्शंस को nucleus डील करता है। सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है cell का? देखो, कोई भी cell है ना, सबसे पहले cell डिवाइड करती है। कोई भी cell है वो डिवाइड करती है, डिवाइड करके दो cell बन जाती है, ठीक। जब कोई cell डिवाइड करके दो cell बनेगी तो क्या होगा, वो cell इसी की जैसी होगी, ठीक है। ये पेरेंट cell है, मान लो ये पेरेंट cell और ये डॉटर सेल्स है, ठीक। डॉटर सेल्स, डॉटर क्यों बोल रही हूँ मैं? डॉटर इस वजह से कह रही हूँ, सन क्यों नहीं बोल रहे हैं? सन इस वजह से नहीं बोल रहे बच्चों क्योंकि इस cell को भी आगे चल के मदर बनना है, तभी तो ये और दो cell को पैदा करेगी। पैदा हमेशा माँ करती है, ओके, हमेशा फीमेल पैदा करती है, तो इस वजह से इसको डॉटर cell कह रहे हैं, सन cell नहीं कह रहे हैं। इसको हम लोग पेरेंट cell जो है उसको मदर सेल्स भी कह सकते हैं, इसको मदर cell भी कह सकते हैं, ठीक। अच्छा, तो जो पेरेंट cell है उसी की तरह डॉटर सेल्स भी होती है, डिवाइड होकर दो cell बनती है, कभी कभी चार cell बनती है। cell डिवीजन वाला भी टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले, पर ये टॉपिक सबसे लास्ट में चैप्टर के, तो आप बस इतना समझ लो कि सेल्स जो होती है एक cell से दो हो जाती है। आपको पहले ही शुरुआत में इस चैप्टर के मैंने समझा चुका है कि जब एक छोटा सा बेबी होता है, आप अपने आंखों के सामने बेबी को ऑब्जर्व किए होंगे, आपके घर में छोटे भाई बहन होंगे या नहीं होंगे तो भी आप लोगों ने देखा होगा अपने आसपास कि छोटा बच्चा होता है वो बड़ा हो जाता है कुछ दिन बाद, तो उसके हाथ पैर, उसके फिंगर्स सब कुछ बड़े हो जाते हैं। कैसे बड़े होते हैं? <clears throat> क्योंकि उनके बॉडी में वो भी तो सेल्स के बने हुए हैं, cell डिवाइड की और तब तो मतलब उनके बॉडी में ग्रोथ हुआ। cell डिवाइड करने का मतलब एक cell से दो cell का बनना, ठीक, इसी को cell डिवीजन कह रहे हैं, ठीक है। तब अच्छा देखो इसमें क्या होता है, इस मतलब nucleus के अंदर आपको क्यों ये सब समझा रही हूँ मैं कि cell क्यों डिवाइड होता है, उसको समझाने का मकसद ये है बच्चों कि nucleus के अंदर ना एक genetic material पाया जाता है। अब आप पूछो ये genetic material क्या होता है मैम? बच्चों देखो, genetic material वो मटेरियल होता है ना जो इंफॉर्मेशंस को, जो इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशंस को पेरेंट्स से, इंफॉर्मेशंस पेरेंट से डॉटर के पास पहुंचाता है, मदर cell से डॉटर cell के पास पहुंचाता है इन्फॉर्मेशंस को। कैसे इन्फॉर्मेशंस को कि cell का स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, माँ की तरह होना चाहिए, कौन सा स्ट्रक्चर। जैसे देखो हम अपने मम्मी पापा की तरह, आप अपने मम्मी पापा की तरह थोड़े कहीं ना कहीं तो सिमिलर है ना। देखो कहीं कभी कभी ऐसा होता है कि आँखों का कलर माँ के ऊपर चला जाता है। जैसे अगर मम्मी का आँख ब्राउन कलर का है तो बच्चे का भी आँख ब्राउन कलर का हो जाता है, या मम्मी पे ना जाके पापा पे चला जाता है। तो आखिर हमारे दोनों पेरेंट है, दोनों में से किसी एक पे सिमिलैरिटी जाती है। ऐसा ही होता है सेल्स के साथ भी। तो उन्हीं इन्फॉर्मेशन, वही जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती हैं, genetic material के कारण वो इन्फॉर्मेशन पेरेंट टू बच्चों में ट्रांसफ़र होती है। अच्छा देखो, जब आप अपने पापा के साथ कहीं बाहर जाते हो या आप अपनी बहन, आपकी मान लो अगर कोई बहन है या आपका कोई भाई है, तो उसकी शक्ल अपने पापा या मम्मी की तरह मिलती है, या आपकी ही शक्ल अपने पापा या मम्मा जिससे भी मिलती होगी। आप अगर अपने पापा के साथ जा रहे हो और मान लो आपके पापा की शक्ल आपसे मिलती है, तो लोग क्या कहते हैं कि आप मान लो उनको पता नहीं तो यही कहेंगे ना, आप इनकी बेटी हो, आप इनके बेटे हो, ऐसे पूछते हैं ना। तो ये जो सिमिलैरिटी होती है कि हम अपने मम्मा पापा के जैसा दिखते हैं, ये इन्हीं जेनेटिक इन्फॉर्मेशन के कारण होती है, ठीक है, इन्हीं जेनेटिक मटेरियल्स के कारण, genetic material के कारण। ये genetic material क्या करते हैं, ये पहले ये पेरेंट के cell में रहेंगे, उसके बाद फिर जब cell डिवाइड होगी तो वो मटेरियल बच्चों के cell में, मतलब जो डॉटर cell होगी उस cell में चला जाएगा, ठीक, ऐसा होता है। ये चीज़ें समझने के लिए अब हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, तो ये चीज़ें धीरे धीरे आपको और अच्छे से क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। तो घबराने की कोई बात नहीं। देखो ये चैप्टर हार्ड नहीं है, ये बस शुरुआती चैप्टर है, आप ये सब चीज़ें पहले पहले जान रहे हो, इस वजह से बच्चे घबराते हैं, उनको हार्ड लगने लगे, पर ऐसा कुछ है नहीं, बहुत सिंपल चैप्टर है। आप बस स्टोरी की तरह समझते जाओ, आपको बिल्कुल कहीं भी पैनिक नहीं होना है और बहुत मज़ा आएगा ऐसे समझोगे तो, ठीक है। तो मैंने क्या समझाया कि genetic material क्या होता है, वो genetic material वो इन्फॉर्मेशन रखता है अपने पास या वो सूचना रखता है जिसके कारण हमने पेरेंट की तरह दिखाई देता है। हाँ तो बच्चों हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि nucleus के अंदर क्या होता है, genetic material होता है, ठीक। अब nucleus के अंदर देखो ये एक चीज़ होती है, ऐसा रॉड शेप स्ट्रक्चर दिखाई देता है। ये रॉड शेप स्ट्रक्चर कब दिखाई देता है, when cell is about to divide, जब cell डिवाइड करने वाला होता है तब ऐसा dark rod shape structure, rod की जैसा ही तो स्ट्रक्चर है ना, चार रॉड लग रहा है एक साथ जुड़े हुए हैं, ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है जब cell डिवाइड कर रहा होता है। तब आप इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में डिवाइडिंग cell को देखोगे तब आपको डार्क रॉड शेप स्ट्रक्चर दिखाई देगा nucleus के अंदर। अब ये स्ट्रक्चर क्या होता है, ये स्ट्रक्चर एक्चुअली <clears throat> यही स्ट्रक्चर genetic material कैरी करता है। देखो इस स्ट्रक्चर को हम लोग chromosome कहते हैं, इस स्ट्रक्चर को chromosome कहते हैं।
ठीक, इस स्ट्रक्चर को chromosome कहते हैं। और मैंने अभी बताया कि nucleus के अंदर genetic material होता है, तो chromosome के अंदर ही डीएनए होता है। chromosome डीएनए रखता है अपने पास, मतलब chromosome में डीएनए होता है, ठीक है, ऐसे समझ लो। अब कैसे डीएनए होता है वो मैं अभी समझा रही हूँ। देखो पहले ये देख लो कि chromosome में डीएनए होता है। अब chromosome में डीएनए होता है और डीएनए ही genetic material है अपना हमारा। तो देखो chromosome ही डीएनए जो है वही genetic material है, ठीक। chromosome के अंदर डीएनए होता है। अच्छा, ये chromosome है, chromosome के अंदर डीएनए होता है, मैंने तो कह दिया कि डीएनए होता है, पर एक्चुअली डीएनए कैसे होता है देखो मैं अभी समझा रही हूँ। देखो जब नहीं इसको इरेज करने की ज़रूरत नहीं। देखो जब cell डिवीजन नहीं कर रहा होता, जब cell नॉर्मल स्टेट में होता है ना, तो cell के अंदर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है धागे के जैसा, इसको हम लोग ये भी कह सकते हैं थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, ठीक, धागे के जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं। सिंगल धागा बना लो ऐसे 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 ऐसे, ठीक, ये है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है chromatin fibre, ठीक है, इसको हम लोग chromatin fibre कहते हैं। ये chromatin fibre क्या होता है बच्चों? क्रोमेटिन की स्पेलिंग आप लोग एक बार ज़रा चेक कर लेना सही है कि नहीं। वैसे सही है क्रोमेटिन, हाँ क्रोमेटिन की स्पेलिंग सही है। तो क्या होता है, जब cell डिवाइड नहीं कर रहा होता, नॉर्मल स्टेट में होता है cell, तो उसके अंदर nucleus के अंदर ऐसा स्ट्रक्चर होता है chromatin fibre. ये chromatin fibre क्या होता है, बहुत सारे जो डीएनए होता है ना, ये जो डीएनए होता है वो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर का होता है, डबल डबल दो धागे एक में ऐसे कॉइल करके जुड़े होते हैं। जैसे दो धागों को ले लो आप और दो धागों को एक दूसरे से ऐसे कॉइल कर दो तो जैसा ऐसा कुछ स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा, ये एक धागा ये दूसरा धागा, तो वैसा ही कुछ स्ट्रक्चर डीएनए का होता है, ठीक। वही जो पूरा बड़ा सा धागा होता है ना, वैसा ही बड़ा सा धागा बहुत सारे डीएनए जुड़ जुड़ के बड़ा सा धागा जैसा स्ट्रक्चर बना रहता है, इसको chromatin fibre कहते हैं। जब cell डिवाइड नहीं कर रहा होता, जब cell डिवाइड करने वाला होता है, ठीक है, उस टाइम जो chromatin fibre होता है ना, वो बहुत ज़्यादा कॉइलिंग करता है, बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे ऐंठ ऐंठ के ऐंठ ऐंठ के बहुत ज़्यादा ऐंठ जाता है और कंडेंस होके, मतलब बिल्कुल संघनन करके कंडेंस होके बिल्कुल घना हो जाता है ऐसे कॉइल कर करके, और इस तरीके का स्ट्रक्चर बना लेता है। तब जब cell डिवाइड कर रहा होता है और जब chromatin fibre ऐसा स्ट्रक्चर बना लेता है, इसी स्ट्रक्चर को हम लोग chromosome कह रहे होते हैं, ठीक। क्लियर है ना। जब cell डिवाइड नहीं करता है तो chromatin fibre एक स्ट्रक्चर होता है जो डीएनए ही होता है, एक्चुअली बहुत बड़ा सा डीएनए होता है, ठीक, बहुत सारे डीएनए जुड़ जुड़ के ऐसे chromatin fibre बनाते हैं, ठीक। अब यही chromatin fibre जब cell डिवाइड करने वाला होता है बहुत ज़्यादा कॉइल हो जाता है और chromosome बना लेता है, बस। और यही डीएनए हमारा genetic material है। अब genetic material क्या है? genetic material वो मटेरियल होती है जो अपने अंदर ऐसी इंफॉर्मेशन रखती है जिसके कारण हम अपने पेरेंट्स के जैसा दिखते हैं, जिसके कारण हमारा जो फिजिकल स्ट्रक्चर होता है या केमिकल स्ट्रक्चर भी, जो जैसे हमारा सेलुलर स्ट्रक्चर या फिजिकल स्ट्रक्चर हमारे पेरेंट्स की तरह होता है, ठीक। यही है genetic material और यही है chromosome. बस इतना ही है nucleus के अंदर आपको पढ़ना। और भी कुछ पॉइंट्स हैं वो मैं अभी आपको क्लियर कर देती हूँ। देखो ये लाइन आप लोगों को दिख रही होगी, functional segments of DNA are called genes. Genes क्या होती है, यहाँ पे जीन्स की एक्चुअली डेफिनेशन लिखी हुई है जीन्स के बारे में कि जीन्स क्या होती हैं। आपको ये वर्ड आगे की क्लासेस में बहुत ज़्यादा मिलेंगे और इसी चैप्टर में मे भी आपको आगे पढ़ना पड़े। एक्चुअली जीन्स हम लोग फंक्शनल सेगमेंट ऑफ DNA, ऐसे डीएनए के सेगमेंट मतलब पार्ट होता है, सेगमेंट का मतलब होता है कोई पार्ट, ठीक है। डीएनए का एक पूरा डीएनए में ऐसा पार्ट जो फंक्शनल हो, मतलब जो काम करता हो, functional segment of DNA, DNA का जो फंक्शनल पार्ट होता है, जो काम करता हुआ पार्ट, मान लो इतना पार्ट जो है वो काम करता है, इतना पार्ट नॉन फंक्शनल है, काम नहीं करता, ठीक। तो ये जो फंक्शनल वाला पार्ट है इसको हम बस जीन कहेंगे। इतना ही था जीन का डेफिनेशन। और देखो nucleus का काम क्या होता है, cell को डिवाइड करना। देखो cell जब डिवीजन करता है तो उसमें nucleus का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर genetic material है। ये तो मैंने आपको समझा दिया कि nucleus के अंदर genetic material है, chromatin fibre है जो cell डिवीजन के टाइम कंडेंस होकर chromosome बना लेता है, डीएनए के सेगमेंट को जीन्स कहते हैं, ठीक, ये सारी चीज़ें। लेकिन कुछ और इम्पोर्टेंट, ठीक है, तो देखो बच्चों मैंने यहाँ पे एक और पॉइंट लिखा है, functional segment of DNA are called genes, ये समझा दिया मैंने। देखो nucleus का cell डिवीजन में बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है, उसी को यहाँ पे दिखाया हुआ है, सेलुलर रिप्रोडक्शन। nucleus का काम सेलुलर रिप्रोडक्शन में भी होता है। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दो ऑर्गेनिज्म जब एक ऑर्गेनिज्म जब दूसरा ऑर्गेनिज्म बनाता है या जन्म देता है उसको रिप्रोडक्शन कहते हैं। cell के रिस्पेक्ट में भी यही चीज़ है, क्योंकि लिविंग है cell भी और लिविंग ही रिप्रोड्यूस करते हैं। मतलब जैसे पेरेंट जब अपने जैसे बच्चों को जन्म देता है, अपने ही जैसे बच्चों को या अपने ही जैसे जीव को जब कोई पेरेंट जन्म देता है, इसी प्रोसेस को रिप्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है। तो सेलुलर रिप्रोडक्शन में भी nucleus का बहुत बड़ा रोल होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसमें genetic material होता है, ठीक है। ये तो समझाया मैंने आपको। अब देखो एक और चीज़ कि cell के अंदर cell जब मैच्योर होगा, मैंने आपको कहा कि nucleus को cell का ब्रेन कहा जा रहा है। जब cell मैच्योर होगा तो cell के अंदर एनवायरनमेंट का, cell के एनवायरनमेंट का क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा cell के ऊपर, और cell के अंदर कौन सी चीज़ें ऐसी है जिसको cell बड़ा हो जाए तब भी उसके अंदर होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें nucleus डील करता है कि कौन कौन सी चीज़ें cell में होनी चाहिए बड़े होने के बाद भी, कौन कौन सी चीज़ें मैच्योर cell में प्रेजेंट होनी चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, और कैसी केमिकल एक्टिविटी होनी चाहिए cell की, ये सारी चीज़ों को nucleus डायरेक्ट करता है। ये सारी चीज़ काम है nucleus के, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिज्म में जैसे बैक्टीरिया <clears throat> बैक्टीरियाज या बैक्टीरियाज क्या होता है, बैक्टीरिया प्रोकैरियोट्स होते हैं। प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में मैंने बताया ना, ये जो रब कर दिया इसके पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। देखो प्रोकैरियोटिक के बारे में भी जान लो। प्रोकैरियोटिक सेल्स या प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, ऐसे सेल्स, प्रोकैरियोटिक का क्या मतलब है, प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव। मैंने ये ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया है पिछले वीडियोस में, आप जाके चेकआउट करो। प्रिमिटिव का मतलब होता है प्राचीन, ठीक। ऐसे, और कैरियो का मतलब क्या होता है, कैरियो का मतलब होता है nucleus. जो रेगुलर बच्चे हैं जो पढ़ रहे होंगे इस चैनल से, वो ये सारी चीज़ें जानते हैं कि प्रो का मतलब क्या होता है, कैरियो का मतलब क्या होता है, क्योंकि पिछले वीडियोस में अच्छे से पढ़ाया मैंने। आप अच्छे से अगर पढ़ रहे हो तो ये सारी चीज़ों को आप आंसर कर सकते हो बच्चों, और एग्जाम में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो इसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल हो अगर आप आंसर नहीं कर पा रहे हो तो, ठीक है। तो देखो आप समझ में आ रहा है। तो देखो प्रोकैरियोटिक सेल्स का मतलब होता है ऐसे सेल्स जिसका nucleus प्राचीन टाइप का होता है। प्राचीन टाइप का मतलब अच्छी तरह से डेवलप नहीं होता। जैसे मैं स्ट्रक्चर बना के बता रही हूँ, ये एक cell है, पुराना cell, प्रिमिटिव प्रोकैरियोटिक, ठीक है। प्रोकैरियोटिक cell में एक्चुअली क्या होता है ना, nucleus जो होती है वो वेल डिफाइंड नहीं होती, मतलब nucleus अच्छे से नहीं बना होता, ऊपर से nuclear membrane भी नहीं होता इसमें न्यूक्लियर का। और जबकि यूकैरियोटिक cell में, हमारे cell में क्या होता है, हमारे cell यूकैरियोटिक है ना, प्लांट cell, एनिमल सेल, ये सारे तो यूकैरियोटिक है, फंगाई ये सब यूकैरियोटिक है, लेकिन बैक्टीरिया जो है ये सब प्रोकैरियोटिक है। तो इनका cell कैसा होता है, इनके cell में nuclear membrane ही नहीं होता, जबकि हमारे पास दो nuclear membrane थे, डबल लेयर्ड nuclear membrane था, ठीक है, लेकिन इनके पास एक भी मेम्ब्रेन नहीं होता। अच्छा, मतलब ठीक है ना, क्लियर है। अब देखो क्या होता है उनके साथ, जब nuclear membrane नहीं होता और nucleus भी वेल डिफाइंड नहीं होता, जब आपके पास किसी चीज़ के लिए कवर नहीं है, ठीक है, आपके बैग में आपके पास अलग अलग पार्ट्स नहीं है, ठीक है, आपके पास अलग अलग पार्ट नहीं है। मान लो आप अपने स्कूल बैग में पेंसिल बॉक्स नहीं रखे हो, सिर्फ आपने सारी पेंसिल, मार्कर्स, इरेजर्स, शार्पनर्स एक ही कंपार्टमेंट बैग के एक ही चेन में आपने डाल दिया है, ठीक है। तो आप क्या कहोगे कि बुक्स के साथ ही वो सारी रखी हुई हैं। तो ऐसे ही इसमें होता है, साइटोप्लाज्म के साथ ही nucleus होता है, ठीक। हमारा बुक साइटोप्लाज्म है, और अगर पेंसिल बॉक्स लेते हैं तो पेंसिल बॉक्स nuclear membrane हो जाता है, ठीक है। nuclear membrane के अंदर nucleus होता है तो अलग से होता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि nuclear membrane नहीं है तो साइटोप्लाज्म के साथ मिला हुआ nucleus होता है। तो ऐसे nucleus को क्या कहते हैं, क्योंकि nucleus अलग से डिफाइन नहीं होता, अच्छे से हम पहचान नहीं पाते एक्चुअली nucleus कहाँ है, बस एक डार्क स्टेन सा दिखता है, उसी से हम लोग अज्यूम करते हैं कि यहाँ nucleus है, ठीक। तो ऐसे nucleus को न्यूक्लियोइड कहते हैं, जहाँ पे वेल डिफाइंड nucleus नहीं होता, न्यूक्लियोइड कहते हैं, ठीक। जहाँ पे nuclear membrane नहीं होता ऐसे nucleus को न्यूक्लियोइड कहते हैं, क्लियर है ना। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें nuclear membrane नहीं होता उनको न्यूक्लियोइड कहते हैं, और यही प्रोकैरियोटिक होते हैं। चलो, और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें nuclear membrane होता है उसको यूकैरियोट्स कहते हैं।
तो और प्रोकैरियोटिक में एक और क्या चीज़ होती है प्रोकैरियोटिक में, देखो पहले तो nucleus में भी मेम्ब्रेन नहीं था इनके पास। अब क्या होता है, इनके पास ऐसे भी ऑर्गेनल नहीं होते जिनके ऊपर मेम्ब्रेन हो। जैसे हम लोगों ने यूकैरियोट में पढ़ा था ना, अभी इसके पिछले वीडियो में मैंने चार्ट बनवाया है, तो उसमें मैंने आपको पढ़ाया है कि कौन कौन से cell ऑर्गेनल होते हैं जिनमें मेम्ब्रेन होती है, कौन कौन से में नहीं होती है। तो nucleus, तो प्रोकैरियोटिक सेल्स में nucleus के ऊपर भी मेम्ब्रेन नहीं था और ऐसे भी cell ऑर्गेनल नहीं होते, ऐसे cell ऑर्गेनल की कमी होती है इनके पास जिनके ऊपर मेम्ब्रेन हो, ठीक है। मेम्ब्रेन वाले cell ऑर्गेनल इनमें नहीं पाए जाते प्रोकैरियोट्स में। तो कुछ जो ऐसे फंक्शंस करना होता है, जैसे प्लास्टिड्स जो होते हैं उनका जो फंक्शन होता है ना वो साइटोप्लाज्म कैसे जैसे तैसे कर देता है, मतलब पुअरली अरेंज होता है इनमें, ठीक है, कैसे भी साइटोप्लाज्म काम कर देता है इसका। तो बस यही थोड़ी सी चीज़ें थी जो आपको जाननी ज़रूरी थी कि प्रोकैरियोटिक में न nuclear membrane होता है और न्यूक्लियर और सेल मेम्ब्रेन वाली मतलब कवरिंग वाले cell ऑर्गेनल भी नहीं पाए जाते हैं। तो ये रहा पूरा nucleus वाला टॉपिक, ये एक वीडियो में nucleus हमारा ख़त्म हो गया। आगे एक एक करके cell ऑर्गेनल पढ़ पढ़ के चैप्टर ख़त्म करने वाले हैं हम लोग, बस जल्दी ख़त्म होने वाला बच्चों, सॉरी फॉर लेट, क्योंकि थोड़ा टाइम लग रहा है चैप्टर को ख़त्म करने में, क्योंकि इसमें बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट है, जो ईजी है, हार्ड नहीं है। जब आप अच्छे से पढ़ोगे एज ए स्टोरी तो आपको हार्ड नहीं लगेगी। मैं हमेशा कहती हूँ कि ध्यान से पढ़ो और रिविजन करो। चलो वीडियोस देखो, एंड तक देखो, अच्छे से समझो, क्वेश्चन ना समझ में आया तो कमेंट करो। Thank you for watching this video.